नमस्कार, स्वागत है आपका NewsClick पर। मैं हूं आपकी होस्ट नीलू व्यास और आज हम हैं आगरा में और पश्चिमी उत्तर प्रदेश जहां पर अट्ठावन विधानसभा सीट्स पर इलेक्शन होने जा रहा है 10 फरवरी को। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में क्या समीकरण बन रहे हैं और समाजवादी पार्टी और RLD यानी कि राष्ट्रीय लोकदल का जो गठबंधन है वो कितनी तेजी से इस रीजन में आगे बढ़ रहा है, आज इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। हमारे साथ राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी जी मौजूद हैं। जयंत, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
जयंत, मेरा जो पहला सवाल है कि जो लोग 2014, 2017, 2019 ये तीनों इलेक्शंस को अगर आप देखें और वो अगर BJP को वोट कर रहे थे, तो आज ऐसी क्या चीज़ बदली है जिसकी वजह से आज एसपी और RLD के गठबंधन को लोग वोट डालेंगे?
हर चुनाव अलग होता है। बहुत बड़ा मैंडेट BJP को लोगों ने दिया, इसमें कोई दो राय नहीं है। प्रचंड बहुमत यूपी में है और वैसे ही बहुमत उनके पास केंद्र में है। लेकिन हर चुनाव में एक अवसर होता है कि जनता दोबारा सोचती है, विचार करती है, अपने अनुभवों को याद करती है, पाँच साल का हिसाब लेती है। अगर हम यूपी में देखेंगे कि हमारा दावा हम क्यों कर रहे हैं कि एंटी इनकम्बेंसी बहुत हाई है, इसलिए कर रहे हैं कि जो BJP ने वादे किए वो पूरे नहीं कर पाए।
हम्म।
उन्होंने नौकरी के लिए बात कही थी कि नब्बे दिन में सारी जो भर्तियां हैं, जितनी वैकेंसीज हैं, हम उनको फिल कर देंगे, रिक्त पदों को भरने का काम करेंगे। कुछ नहीं हुआ। ठेका प्रथा को उन्होंने बढ़ाया है। अब केंद्र की नौकरी में आप देखेंगे तो चालीस चालीस पचास पचास परसेंट जो बैकवर्ड और अनुसूचित जात के जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। आर्मी की भर्ती जो है तीन साल से हुई नहीं है। हमारे क्षेत्र के बच्चे आप देखें गांव में दौड़ रहे हैं, सुबह दौड़ लगा रहे हैं, तो वो चाहते हैं पैरा में, आर्मी में, पुलिस में भर्ती हो जाए, और वो हो नहीं पा रही सही तरीके से। किसानों के प्रति उन्होंने जो भी वादे किए वो पूरे नहीं हुए। बहुत एक बड़ी तंगी है जो सब लोग महसूस कर रहे हैं गांव में।
बट मेरा जो एक सवाल है कि इस समय जो एक बेसिक अंडर करंट लोगों को दिख रहा है, और बहुत ऑनेस्टली आपसे ये सवाल मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि अ, ये सारी ये सारे मुद्दे पिछले चुनाव में भी थे, बेरोजगारी भी थी, BJP ये कह रही थी कि देखिए हम अच्छे दिन लेकर आ रहे हैं 2014 से। आज लोगों को ऐसा क्या लग रहा है, क्या बेरोजगारी इतना बड़ा मुद्दा है जिसकी वजह से लोगों में इतना ज्यादा रिजेंटमेंट है?
पिछला चुनाव एक सामान्य चुनाव नहीं था, उसके पहले एक बड़ा इवेंट प्लान किया गया था। अगर नोटबंदी नहीं होती, मेरा मानना है इतना बड़ा मैंडेट BJP को नहीं मिलता।
हम्म। अच्छा।
और बिल्कुल चुनाव के पूर्व संध्या पे इस तरह का फैसला केंद्र सरकार ने लिया और लोगों ने सोचा कि इससे एक बहुत बड़ी क्रांति, बहुत बड़ा परिवर्तन आने वाला है, लोगों के जीवन पर सीधा प्रभाव पड़ेगा।
हम्म।
भ्रष्टाचार से लोग नाराज़ हैं, तंग हैं, क्योंकि वो गरीब पे टैक्स होता है एक तरह का, गरीब से ही वसूला जाता वो पैसा है और गरीब आदमी को लग रहा था कि कहीं ना कहीं हम बराबरी की तरफ चल रहे हैं। ऐसा नहीं हुआ। उसी नोटबंदी ने और जो फॉर्मलाइजेशन हो रही है इकोनॉमी की, जो केंद्रीकरण हो रहा है, जिस तरह से एक कॉरपोरेट के फाइव परसेंट क्रीम के लिए सरकार काम कर रही है, बजट में आप देख रहे हैं कॉरपोरेट टैक्स घटाया जा रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ाया जा रहा है, तो उस ओर हम चल रहे हैं। उसका ही प्रभाव पड़ा कि असंगठित क्षेत्र में जो छोटे-छोटे काम थे, जो छोटे व्यापारी थे, उनकी परेशानियां दस गुना बढ़ चुकी हैं पिछले सालों में। और इसलिए बेरोजगारी शायद इतनी बड़ी समस्या पाँच साल पहले नहीं थी जितनी आज है। और ये आंकड़े भी बता रहे हैं, सीएमआई का डेटा भी आप देखेंगे,
तो आपके हिसाब से अगर आज पश्चिमी उत्तर प्रदेश की मैं खासकर बात कर रही हूँ, उसके बाद फिर पूरे यूपी की बात करूंगी, कि आज जो यूपी का वोटर है वो बेरोजगारी के मुद्दे पर BJP को वोट ना देके एसपी और RLD के गठबंधन को वोट देगा।
वो उम्मीद कर सकता है, हमसे उम्मीद कर सकता है। वो योगी योगी जी के राज में जब उन्होंने कोई सवाल किए, कोई मांग उठाई, उन पर लाठियां चलाई गई।
नहीं लेकिन
योगी जी तो धमकाते हैं, वो तो ऐसे ऐसे उंगली चला के बोलते हैं। लखनऊ जब कोई गया तो उन पर लाठियां चलाई गई। शिक्षक भर्ती को लेकर मांग हुई, लाठी चलाई गई। पुलिस भर्तियां लंबी लंबे चल रही हैं, अगर कोई उस पर सवाल करेगा तो लाठियां चलेंगी। तो वो उनके गवर्नेंस का एक स्टाइल, एक तरीका है।
नहीं, लेकिन जिस तरीके की बट जयंत, जिस तरीके की उम्मीदें लोगों को अब आपसे बन रही हैं, आपकी सरकार अगर बनेगी तो आपसे उम्मीद की जाएगी कि आप उनको कोई इंस्टेंट सोल्यूशन दीजिए।
हम लोग ऐसा नहीं करने वाले उनके साथ।
क्या अगर आपकी सरकार बन जाएगी, क्या आप कह क्या आप इस पोजीशन में होंगे कि हमारा जो पहला कैबिनेट का मीटिंग होगा उसमें हम इतनी नौकरियां लोगों को ऑफर कर देंगे और तुरंत लोगों को नौकरियां मिल जाएंगी? क्या वो जादू की छड़ी एसपी और RLD के पास है?
नहीं, जादू की छड़ी किसके पास नहीं है, लेकिन कम से कम जब हम पे इतना दबाव है और लोग हमसे कोई चीज़ सुनना चाहते हैं, तब भी अगर हम बहुत तोल मोल के बोल रहे हैं, इसका मतलब है कि हम ईमानदारी से बोल रहे हैं। सच्चाई ये है कि इसके लिए आपको एक लॉन्ग टर्म विजन बनाना पड़ेगा, रोड मैप तैयार होना होगा और प्राइवेट सेक्टर के बिना, प्राइवेट सेक्टर को आप जब उनकी भागीदारी अगर हम नहीं बना पाएंगे और उनको हम मोटिवेट नहीं करेंगे कि हमारे उत्तर प्रदेश में आकर निवेश करें, नौकरी नहीं मिलने वाली। सरकारी भर्तियां तो सीमित एक क्षेत्र है, उसे आप सही समय पर करें, जो हमने वादा किया है कि सही समय पे उचित तरीके से, बिल्कुल पारदर्शी तरीके से, ईमानदारी से वो सारी भर्तियां होंगी।
लेकिन जो बातें आप लोग कह रहे हैं यही बातें BJP की सरकार ने कही थी। मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगी, अभी तीन चार दिन पहले योगी जी ने अपना रिपोर्ट कार्ड निकाला था और कहा कि देखिए हमने तो जो अनएम्प्लॉयमेंट है, जो बेरोजगारी दर है, कितना घटा दिया है। अट्ठारह प्रतिशत दो हज़ार सत्रह के पहले था और अब तीन प्रतिशत हो गया है। और जो पर व्यक्ति जो आय है वो भी बढ़ गई है, पैंतालीस हज़ार से चौरानवे हज़ार हो गई है। तो इस, इस तरीके के दावे जो योगी जी कर रहे हैं, तो कैसे जनता समझेगी कैसे कि उस दावे में क्या तथ्य है और जो आपका गठबंधन जो दावे कर रहा है उसमें कितना तथ्य है? आज वोटर ही कैसे समझेगा?
नहीं, योग, योगी जी तो कुछ पढ़ते नहीं हैं और वो समझ भी नहीं पाते इन बातों को। सच्चाई ये है कि केंद्र सरकार के आंकड़ों को आप देखो, नहीं सच्चाई है, तीन सबसे गरीब राज्यों में यूपी की गिनती है। प्रति व्यक्ति आय में उत्तर प्रदेश सबसे फिसड्डी है, लेकिन <laughs> कहाँ नीति आयोग की रिपोर्ट ही देख लीजिए, रिपोर्ट को तो पढ़ते नहीं है वो, उनको नहीं पता।
वो कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश तो आज दूसरे नंबर पे है उसकी इकोनॉमी।
जैसे आप, मैं उदाहरण आपको दे रहा हूँ, वो अस्सी बीस कह रहे हैं कि बीस परसेंट लोग उत्तर प्रदेश में ऐसे हैं जो विकास नहीं चाहते, जो अवरोधक बन जाते हैं, जो दंगा पसंद करते हैं, जो कानून व्यवस्था में विश्वास नहीं करते।
हम्म। हम्म।
तो मतलब पाँच करोड़ लोग उत्तर प्रदेश के ऐसे लोग हैं, तो फिर उन पाँच करोड़ लोगों का आप क्या करेंगे योगी जी? तो बस ऐसे फेंक रहे हैं, हवा में चीज़ों को फेंक रहे हैं और उसके पीछे कोई उनका कोई अध्ययन या विचार नहीं है। ये ये एक स्लोगन लेके चलते हैं, BJP का स्टाइल है स्लोगन देना, अच्छे दिन आने वाले हैं, ये सब जुमले हैं। आय दुगनी हुई क्या किसानों की? अब 2022 आ चुकी है। तो जिसको पता है, किसानों को पता है, जिस जिसको मुश्किलें आ रही हैं, उन्हें मालूम है कि उनकी सच्चाई क्या है।
लेकिन जब आप लोगों के बीच में समय जा रहे हैं, क्या आप लोगों को BJP की ये हकीकत एक्सप्लेन कर रहे हैं? क्या BJP को बेनकाब आप उस तरीके से कर पा रहे हैं?
हाँ, हमें करने की ज़रूरत नहीं, हम नेगेटिव कैंपेनिंग बिल्कुल नहीं कर रहे, हम तो इनकी आलोचना भी नहीं कर रहे, हम अपनी बात कह रहे हैं। और जब हम, मैं और अखिलेश जी साथ जा रहे हैं, एक पॉजिटिव केमिस्ट्री को लेके हम चल रहे हैं। हमें परिवर्तन लाना है, हमें एक नई दिशा देनी है, और ताकि जो एक तरक्की के जो सपने लोगों ने देखे हैं उनको हम पढ़ दे सकें।
मजगर एक वोट बैंक को की बात की जाती थी, मुस्लिम, अहिर, दलित। आज उस वोट बैंक को ध्यान में रखते हुए क्या राजनीति आपका गठबंधन कर रहा है या आप कुछ बहुत ही एक अलग फॉर्मूला लेके लोगों के बीच में जा रहे हैं?
नहीं, फॉर्मूला कुछ हद तक उसके इर्द गिर्द है, लेकिन हम एक फॉर्मूला में किसी को बाहर छोड़ दें या किसी का ख्याल ना रखें, उस तरह की नीति के साथ काम नहीं कर रहे। तो
आप ये कह रहे हैं कि जो अपीजमेंट पॉलिटिक्स है उसमें आप विश्वास नहीं करते।
मैं नहीं रखता, और साथ ही इसमें अपर कास्ट का भी इन्वॉल्वमेंट है। एंड इस समीकरण में भी अगर आप हमारे टिकट्स को देखेंगे तो उनको भी हमने भागीदारी दी है।
हम्म।
तो अगर हमें सच्चा सामाजिक न्याय जो इन्विजन किया गया है संविधान के रचयिताओं द्वारा, बाबा साहब अंबेडकर जी, क्योंकि हम आगरा में बैठे हैं तो उनका एक विशेष महत्व उसमें है, इस क्षेत्र में रहा है। अगर उसको हम आ, अपने दिल और दिमाग में रखेंगे और आगे बढ़ेंगे तभी हमें सफलता मिलेगी। और यही हमारे राजनीतिक समीकरण का एक बहुत बड़ा हिस्सा है इस चुनाव में।
लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश एक जाट बेल्ट माना जाता है और सब जानते हैं कि जाटों का जो वोट है वो बहुत ज़्यादा प्रबल है, बहुत डोमिनेंट वोट है। Out of 58 seats there are 25 to almost 30 seats where Jats have dominance and everybody knows about that.
Numbers are there, numbers are there.
Numbers are there, but what do you think has given a fillip this time to SP and RLD? Is it because of the farmers' agitation?
बिल्कुल, that is that is one of the factors that is forced people to think.
And that's also one of the factors why your party is seen in a revival mode.
Yes, because we were the we were the first ones and perhaps the only ones who were uh, you know with the farmers, and not just in studios, not just by giving a statement on Twitter. We were on ground. And when we realized कि किसान संगठन, किसान मोर्चा, SKM नहीं चाह रहा था कि राजनीतिक लोग मंच पे आए, तो हम मंच पे नहीं गए, हमने अपने मंच बनाए। RLD ने अकेली हम हमारी पार्टी है जिसने किसान पंचायतों का आयोजन किया, देश में और किसी दल ने नहीं किया है। हमने अपने लोगों को मोबिलाइज किया, हमने पूर्वांचल तक में कार्यक्रम किए। जब उन्होंने कहा कि ये सीमित क्षेत्र का आंदोलन है, ये जाटों का आंदोलन है, ये पश्चिम का आंदोलन है, तो हमने प्रयागराज में जाके आंदोलन किया, लखीमपुर के नेपाल बॉर्डर पे जाके हमने RLD ने ऑर्गेनाइज किया और किसान आए। तो I think वो जो एक, एक सारी चीज़ जो हुई है उसने सबको सोचने के लिए मजबूर किया, सबको झकझोर करके रख दिया कि हम लोग कहाँ हैं, आज हमारी सच्चाई क्या है, ये हमारे साथ क्यों हो रहा है, ऐसी क्यों बीत रही है हमारे साथ, तेरह महीने हमें आंदोलन करना पड़ेगा। उससे कहीं ना कहीं लोगों को विचार किया कि हमने जिनको ताकत दी है आज वो हमारे बीच नहीं, हमारे साथ नहीं, उनकी कोई सहानुभूति संवेदना हमारे साथ नहीं।
तो किस तो क्या सिर्फ किसानों का जो मुद्दा है आज वो इतना प्रबल है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आपको लग रहा है कि BJP का बिल्कुल सफाया हो जाएगा एक तरीके से?
वो एक इशू है और वो बड़ा इशू है। एग्रेरियन सोसाइटी अभी भी है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की सच्चाई ये भी है कि अगर हम किसानों के क्रय शक्ति को नहीं बढ़ाएंगे तो उसका प्रभाव पूरे इकोनॉमी पे पड़ेगा।
आप एग्रीकल्चर और किसानों की बात करते हैं, BJP ये कहती है कि वो मुजफ्फरनगर के दंगों की बात करती है कि देखिए जो जो दंगाई थे, तमंचावादी पार्टी, ये त, तमाम तरीके के जो विश्लेषण वो इस्तेमाल कर रही है कि तमंचावादी पार्टी है, ये आपका हित कभी नहीं सोच सकती है, उस नैरेटिव को कैसे काउंटर करेंगे?
मैं आपको एक ब, बड़ी व्यवहारिक सी एक बात करना चाह रहा हूँ।
हम्म।
मुख्यमंत्री हैं, एक तरह से एक परिवार का मुखिया बनाया उनको, जिम्मेदारी दी है, जो गांव में कहते हैं पगड़ी पहनाई है उनको, और बड़े विश्वास के साथ और उम्मीद के साथ पहनाई वो पगड़ी। अगर आप घर के मुखिया हैं, परिवार के सबसे बड़े हैं और आपके दो बच्चे जो हैं लड़ रहे हैं, आप उनको अलग करोगे, उनका ध्यान बांटोगे, कहीं ना कहीं उनको अच्छे विचार कोशिश करोगे कि मतलब गले लगाएं, जो भी आगे बढ़ें, भूल जाएं बातों को, या आप बार बार दोनों को याद कराओगे तुम लड़े थे, तुम लड़े थे, लड़ना है, लड़ना है, दंगा है, लड़ाई है। यही बात है, यही भाषा है। तो इतनी जिम्मेदारी देने के बाद भी उन्हें कुछ खुद अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं हो रहा, उन्हें अपने वोट बैंक को बचा के रखना है, ध्रुवीकरण की भावना को जिंदा रखना है और कुछ नहीं।
लेकिन बट जो जाट वोट है, आपको नहीं लग रहा कि वो बट गया है इस समय BJP और आपके गठबंधन के बीच में?
नहीं, पिछली बार
क्योंकि जिस तरीके से अमित शाह ने जाटों को अभी साधने की कोशिश की थी, उनको बुलाया, ढाई सौ लीडर्स प्रवेश वर्मा के घर पर मिले थे और एक तरफ वो जाटों को रिझाने की कोशिश कर रहे हैं, फिर आपको भी वो सिग्नल्स देते हैं कि भाई जयंत बाबू आपसे गलती हो गई, आप गलत जगह बैठ गए हो, आप BJP में आ जाओ।
मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अल्टीमेटली वोट का निर्णय भावनात्मक तो होता है, एक भावनात्मक जुड़ाव होता है नेताओं के साथ, आप विश्वास करते हो, लेकिन जेब पे क्या हो रहा है आपकी जो जीवनी पे, मतलब जो आर्थिक संकट हैं या जो भी चीज़ें हैं, इश्यूज़ हैं, वो बेसिकली इकोनॉमी पे आधारित होती हैं।
हम्म।
और सच्चाई है कि आपकी इकोनॉमिक आइडेंटिटी, जो पहचान है जाटों की भी, वो अपने किसानी और ज़मीन से जुड़ी हुई है। और कास्ट में भी है, वो भी किसान है, जाट भी वही है, तो वो भी तो ऐसा ही सोचेंगे। और अगर हम सिर्फ कास्ट की बात करें तो कई ऐसे इश्यूज़ हैं जिसमें BJP ने पिछले सालों में कोई हल नहीं निकाला, कुछ नहीं दिया। हर चुनाव के पहले आप चंद लोगों को बुलाकर ये दिखावा करोगे कि हम जो है इस समाज के साथ हैं। आ, समाज भी होशियार है।
अमित शाह आपको बार बार प्रलोभन देने की कोशिश करते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली कुछ कुछ बोलकर मीडिया में कि जयंत बाबू आपसे गलती हो गई है, आप गलत पार्टी में चले गए हो। आपको कभी टेम्पटेशन नहीं होती कि भाई BJP की तरफ ही चले जाएं, हो सकता है आपका और ज़्यादा भला हो जाए?
नहीं, उनसे तो बहुत बड़ी गलती हो रही है। जो लखीमपुर की उसे गलती कहो क्या कहो, और अभी भी मंत्री बने हैं टेनी जी, तो जिन इश्यूज़ को लेके मैं लगातार चल रहा हूँ, संघर्ष हम लोगों ने किया है, लाठियाँ मैंने खाई हैं, या तो वो मुद्दे बदल गए, कुछ हल उनका निकल गया, या मैं बदल गया।
हम्म। तो आप किसी भी सूरत में BJP नहीं ज्वाइन कर सकते या BJP का कोई गठबंधन नहीं ज्वाइन करेंगे कभी भी?
मैं मैं क्या किसी लालच में सत्ता के खिलाफ चल रहा हूँ? सत्ता के खिलाफ चलना कठिन ही होता है, कौन पसंद करेगा? मैं ये यहीं बैठा रहूँगा मज़े में आनंद में, मैं भी मिनिस्टर बन जाऊँ, अमित शाह जी का न्योता स्वीकार कर लूँ, बहुत आसान है मेरे लिए।
नहीं, आपने ये देखा होगा कि एक अंडर करंट है।
मेरा क्या लालच हो सकता है कि मैं कठिन रास्ते पे अपील चल रहा हूँ, और विपक्ष में हम लोग कितने सालों से, मैं दो चुनाव खुद हार गया हूँ, फिर भी मेरी भाषा नहीं बदली है, तो फिर वो क्या मुझे प्रलोभन दे देंगे, क्या कौन सी मिठाई ऐसे कौन सा पेड़ा खिला देंगे कि आज मेरा वो सब सोचने का तरीका और काम करने का तरीका बदल जाएगा।
हम्म। आप लोग का जो गठबंधन है, जिस तरीके से और जिस तेजी से आप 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 ये दावे कर रहे हैं कि बहुत सारी भीड़ आपके साथ है और आप लोग बहुत सारे लोग अब आपके साथ चल रहे हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं कन्विंस्ड हैं कि जो मुद्दे आप लोग उठा रहे हो वो जमीनी हकीकत से जुड़े हुए हैं। लेकिन योगी Adityanath की अगर आप भाषा देखें तो वो कहते हैं कि भाई ये तो बहुत गर्मी इनको चढ़ी हुई है, उनकी गर्मी हम 10 मार्च के बाद निकाल देंगे। तो जो ये इस तरीके की भाषा जो का जो इस्तेमाल योगी जी कर रहे हैं, क्या कहेंगे उसको?
वो सर्दियों में भी उनको पसीना आ रहा है, इसलिए गर्मी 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 उनको लग रही होगी। सच्चाई ये है कि गर्मी आप कह रहे हो, मतलब ये तो डायलॉग बाजी है। हमारे यहाँ गर्म मिजाज के लोग हैं, और अगर नहीं होते तो किसान आंदोलन में इस तरह से सहयोग पश्चिम के किसान नहीं करते। लोग निकले हैं क्योंकि कहीं ना कहीं एक दूसरे से हमारा एक जुड़ाव है, भावनाएं जुड़ी हुई हैं।
हम्म हम्म
अब आप जब मुख्यमंत्री आ रहे हैं, कह रहे हैं मुजफ्फरनगर और कैराना, मतलब उत्तर प्रदेश के दो जिलों को क्या वो मैप से हटा देना चाहते हैं क्या? वो पाकिस्तान से जोड़ना चाहते हैं दो जिलों को, जब वो कह रहे हैं कि दो जिलों की गर्मी निकाल दूंगा।
हम्म
क्या बागपत का आदमी शामली ज़िले से नहीं जुड़ा हुआ, कैराना से नहीं जुड़ा हुआ, या मुजफ्फरनगर से नहीं जुड़ा हुआ, या मथुरा का आदमी जो है वो नहीं मानता कि वो हमारे लोग हैं? जब आप ये 20 परसेंट में पूरे मुजफ्फरनगर और कैराना को जोड़ के चल रहे हैं मुख्यमंत्री, तो वहीं के लोग दिखा देंगे क्या होगा इनका।
लेकिन कैराना में क्या लगता है आपको, जिस तरीके से BJP बार बार कैराना का जो एक्सोडस का मुद्दा है वो उठाती है कि देखिए पलायन हुआ था और अब वो फैमिलीज वापस आ गई हैं, उस मुद्दे को बार बार BJP घुमाने की कोशिश करती है।
आपको पता है ना कि देश में जो लोग पैसा कमा रहे हैं वो पलायन कर रहे हैं।
हम्म।
क्यों पलायन कर रहे हैं? कोई भी मिलियनेयर बन जाता है वो बाहर भाग रहा है आज, क्योंकि उसको अपनी जान पे खतरा है। उसे पता है कि सामाजिक क्रांति हो रही है, गरीब को बड़ा दबा दबा के लोग पैसा कमा रहे हैं, सरकार की मदद लेके पैसा कमा रहे हैं, उनको लग रहा है संकट है, कहीं ना कहीं एक ना एक दिन क्रांति आएगी, वो चलो अपने बच्चों को बाहर पढ़ाओ, बाहर चलो। वो भी तो पलायन हो रहा है। क्यों हो रहा है? असुरक्षा के कारण। उत्तर प्रदेश का नौजवान जब बाहर नौकरी के लिए जा रहा है, असुरक्षा के कारण जा रहा है, उसको संभावना नहीं दिख रही उत्तर प्रदेश में रहते रहते।
हम्म।
अपने गांव को, घर को छोड़ने की इच्छा उसकी शायद नहीं है, बट उसे करना पड़ता है। और पूरे लेबर मार्केट को आप देखेंगे, बिहार का आदमी, कर्नाटक का आदमी आपको पूरे देश और दुनिया में मिल जाएगा, आंध्रा का आदमी पूरी दुनिया में मिल जाएगा। तो लोग अपनी संभावनाओं को देखते हुए काम करते हैं। ऐसा कहना कि वहाँ इतनी गुंडागर्दी थी और लोग भाग भाग के जाते थे और वो वापस आके वहीं रह रहे हैं और बड़े खुश हैं और उनकी आय दुगनी हो गई, मुझे लगता है योगी जी कहते हैं मैं सोता नहीं, मुझे तो लगता है वो जागते जागते सो रहे हैं।
<laughs> लेकिन जो बैकग्राउंड है जो कैंडिडेट्स का, अभी मैं एक एडीआर की रिपोर्ट देख रही थी तो उसमें ये था कि देखिए ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स हैं वो क्रिमिनल बैकग्राउंड से हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी के हों, आपकी पार्टी हो।
एडी नहीं, we have given the least tickets and सवाल ये कि एडीआर की रिपोर्ट में आ, कोई सामान्य अपराध भी होता है, जैसे आप आ, ये बड़ी आसान सी धारा लग जाती है कि आप सरकारी कर्मचारी में आप जो है बाधा बन रहे हैं। अगर आप कभी धरना देंगे तो तुरंत अगर उस धरने को दबाने की कोशिश होगी सरकार की तरफ से, अगर योगी जैसे लोग बैठ जाएं सत्ता में, तो आप पे वो धाराएं लग जाएंगी।
हम्म। हम्म।
तो अगर किसी व्यक्ति पे उस तरह की धारा लगी है और ये अल्टीमेटली जुडिशल रिफॉर्म होना चाहिए, जल्दी से इनकी सुनवाई हो, निपटारण हो, ताकि जो बेदाग लोग हैं वो कम से कम व्यवस्था का हिस्सा बने रहें।
आपने धाराएं की बात की, आप के और अखिलेश जी के का जो पूरा काफिला चल रहा था उसके खिलाफ कोविड नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाया है और उस पर केस भी दर्ज हो गया है।
देखिए, लोग जानते हैं, लोगों ने तस्वीरें देखी हैं। मैं आखिरी व्यक्ति होता हूँ अपना मास्क उतारने वाला, और हम लोग बस के ऊपर खड़े हैं
हम्म।
और हम क्या करें कि जब बस हमने कार्यक्रम ख़त्म कर लिया और हम दिल्ली की तरफ लौट रहे हैं और सड़कों पे इतना उत्साह लोगों में है, लोग आ रहे हैं, तो उसमें आप ये खुद ही सोचिए कि इसमें दोष किसका है।
मोदी जी का जो फैक्टर है, हमेशा ये कहा जाता है कि चुनाव चाहे जिस भी स्पीड से चल रहा हो, मोदी जी के कूदने के बाद वो चुनाव एक अजीब सी गति पकड़ लेता है। और तो मोदी फैक्टर आज उत्तर प्रदेश के चुनाव में कितना डोमिनेंट है? आपको लगता है कि लोग अभी भी कहते हैं मोदी जी की लोकप्रियता तो बहुत है, तो उस लोकप्रियता में आपको लग रहा है कि कोई कमी आई है या जो पहले से थी कि मोदी है तो मुमकिन है, वो चीज़ आज भी बनी हुई है?
ये डबल इंजन सरकार और मोदी फैक्टर की जो बात करते हैं, उनसे पूछना चाहिए डबल इंजन सरकार का लाभ यूपी की जनता को क्या मिला है,
हम्म।
और जो भाजपा शासित राज्य नहीं है उन वहाँ जनता का क्या गुनाह है। तो ये तो कोई फैक्टर नहीं। अब तो ये राज्य का सवाल है, यूपी का सवाल है। आपको विधायक का चुनाव करना है, आपको ये सोचना है मुख्यमंत्री आप किसको बनाना चाहते हो, किस पार्टी को ताकत देना चाहते हो। केंद्र सरकार का कोई विषय ही नहीं है इसमें।